तो गाइज आपने इस ऑडियो पे क्लिक किया है तो इसका मतलब साफ है कि आप civil services एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं या फिर करने वाले हैं। सो गाइज आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं। आज का जो टॉपिक है उसको स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूंगा कि आप सभी लोग अपनी आंखों को बंद कीजिए और सभी लोग कीजिए, अपनी आंखें बंद कीजिए और मन में अपना नाम पुकारिए। आपका जो भी नाम है सिर्फ अपना नाम लीजिए मन में। अब आप एक गहरी लंबी सांस लीजिए, ब्रीद इन करिए, ब्रीद आउट करिए। अब अपने नाम के आगे आप IAS, IPS या कलेक्टर लगाइए और फिर अपना पूरा नाम लीजिए। आप सभी के चेहरों पर एक स्माइल आ चुकी होगी, आप सभी अंदर से एक एनर्जी को महसूस कर रहे होगे, एक पावर महसूस कर रहे होगे। तो आप सोचो कि एक सेकंड के अंदर आपने सिर्फ अपने नाम के आगे IAS, IPS या कलेक्टर लगाया और उसी में आपको सोचो कितनी खुशी मिल रही है। तो जिस दिन वाकई में UPSC civil services का रिजल्ट जारी होगा और उसमें आप टॉप 50 या टॉप 10 की रैंक में आ गए होगे, आपको अपनी डिजायर्ड पोस्ट मिल जाएगी, डिजायर्ड सर्विस मिल जाएगी, तो उस दिन का मंजर और उस दिन की खुशी एक अलग ही होगी। तो एक सेकंड में सिर्फ नाम, अपने नाम के आगे शब्द लगाकर ही जो है वो आप इतना अच्छा फील कर रहे हो, जिस दिन वाकई में बन जाओगे उस दिन क्या होगा सोचो। सो गाइज ये एक्सरसाइज मैंने आप लोगों की इसलिए करवाई क्योंकि civil services की जो जर्नी है एग्जाम को क्रैक करने की, ये लगभग 1.5 से 2 सालों की जर्नी है। और इस जर्नी के दौरान कई बार ऐसा पॉइंट आता है, ऐसा मौका आता है जब स्टूडेंट्स काफी लो फील करते हैं, पढ़ने का उनका मन ही नहीं करता। वो बोलते हैं कि अरे यार मन ही नहीं करता आज तो पढ़ने का, आज चलो यार वेब सीरीज देख लेते हैं या चलो मूवी देख लेते हैं या कहीं हैंग आउट करके आते हैं दोस्तों के साथ। होता है ना ऐसा, डेफिनेटली होता होगा, नो डाउट। बट जब ऐसा हो तो एक चीज ध्यान में रखना, आपका जो वो डेली का टारगेट है वो अगर अचीव हो गया है उसके बाद फिर आपको जो करना है आप कर सकते हो। बट अगर डेली का टारगेट आपने अचीव नहीं किया है, जो आपने डेली का टारगेट सेट किया है, तो आंख बंद करके इमेजिन कर लेना, ये एक्सरसाइज कर लेना जो मैंने अभी आपको बताई। और ये एक्सरसाइज भी अगर काम ना करे तो लेट जाना बेड पे आराम से, आंख बंद करना और इमेजिन करना कि जिस दिन UPSC civil services का रिजल्ट आएगा या जो भी आप स्टेट civil services की अगर तैयारी कर रहे होगे तो उसका जिस भी दिन रिजल्ट आएगा और उसमें आपकी रैंक अगर टॉप 10 के अंदर आ गई या क्या पता रैंक फर्स्ट आपकी आ गई, तो आपके घर के बाहर खड़ी होगी मीडिया, आप अपनी फैमिली को जाकर कैसे बताओगे, वो पूरी सिचुएशन को बनाओ, इमेजिन करो अपने माइंड पे। ऑटोमेटिकली वो खुशी, आपका माइंड जो है वो खुशी खुश हो जाएगा कि इमेजिन करना बहुत आसान होता है ह्यूमंस के लिए। और यही तरीका है जिसके तहत अपन अपने ब्रेन को ट्रेन कर सकते हैं, उसको ट्रिक कर सकते हैं, राइट? कि ट्रिक कर सकते हैं कि यार चला जा पढ़ने बैठ जा यार, क्योंकि अभी पढ़ लेगा या अभी पढ़ लेगी तो सिलेक्शन हो जाएगा तेरा, राइट? तो इस प्रकार से आप लोग अपने ब्रेन को ट्रिक करो, राइट, इमेजिन करके, और ट्रिक करोगे आपका ब्रेन जो है वो खुश खुश हो जाएगा फ्यूचर को देखते हुए और आपके प्रेजेंट के लिए आपको मेहनत करने के लिए मजबूर करेगा। तो ब्रेन को अपने आप को कंट्रोल करने मत दो, आप ब्रेन को कंट्रोल करें इस प्रकार की ट्रिक से।
और भी काफी सारी चीजें मैं बताता रहूंगा आप लोग को समय समय पर, बट चलो आपका भी समय ना वेस्ट करते हुए आज का जो अपना पॉडकास्ट का जो टॉपिक है ऑप्शनल सब्जेक्ट को लेकर, इसके बारे में अपन बात करेंगे। और गाइस ये एक्सक्लूसिवली ऑडियो मैंने खबरी के लिए बनाया है, खबरी पॉडकास्ट के लिए बनाया है। अगर आप लोगों ने मुझे अभी तक खबरी पॉडकास्ट में फॉलो नहीं किया तो आप कर सकते हैं। मैं अभी अभी खबरी के साथ जो है वो जुड़ा हूं, काफी समय से खबरी के साथ जुड़ने का मैंने सोचा था, बट खबरी के साथ अब मैं फाइनली जुड़ गया हूं और आप लोगों के लिए खबरी पर मैं बहुत सारे इस प्रकार के टॉपिक्स जो है वो लेकर आता रहूंगा और रेगुलर मैं यहाँ पर रहूंगा, टेंशन मत लो। और बाकी जो भी स्टूडेंट्स मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं तो यूट्यूब पर एक चैनल है current affairs by Kamlaksh Jha नाम से, उस चैनल को आप फॉलो कर सकते हैं जाकर, या Facebook पर भी हूं मैं, मेरा नाम Kamlaksh jha है, उस नाम से आप मुझे सर्च कर सकते हैं। या टेलीग्राम पर अपना एक चैनल भी है, डिस्कशन ग्रुप भी है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर डिस्कशन ग्रुप की भी आपको लिंक मिल जाएगी, आप उसके थ्रू भी मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। सो गाइज अब बात करेंगे अपन अपने टॉपिक के बारे में, ऑप्शनल के बारे में, कि आप किस प्रकार से ऑप्शनल को चूज करें। तो देखिए गाइस, सबसे पहले तो मैं चाहूंगा कि आप सभी लोग पेन और पेपर लेकर बैठिए और जो भी चीज अब मैं बताने जा रहा हूं हर एक पॉइंट को आप नोट डाउन करते चलिए, रिकॉर्ड करते हुए चलिए, राइट, जिससे कि आप बाद में कुछ चीजों को भूले ना और प्रॉपर तरीके से, क्योंकि मुझे पता है कि इस ऑडियो के एंड तक आप रेडी हो जाओगे अपने ऑप्शन को चूज करने के लिए, रेडी हो जाओगे, राइट। और आपके जितने भी डाउट्स होंगे वो पूरे के पूरे क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि मुझे पता है कि स्टूडेंट्स के बीच में क्या-क्या डाउट्स आते हैं, राइट। तो उसकी टेंशन मत लेना, बट आप रिकॉर्ड करते चलो, नोट डाउन करते चलो और ध्यान से सुनो अब जो मैं बताने जा रहा हूं। सबसे पहली चीज तो मैं ये बताऊंगा कि आपको क्या नहीं करना है। आपको, आपने जैसे कि आपको अगर कोई फेवरेट टॉपर लगते हैं, आपने टीवी पे उनका इंटरव्यू देखा है, आप उनको फॉलो कर रहे हैं, राइट। अगर कोई आपके फेवरेट टॉपर है, उन्होंने जो ऑप्शन लिया है उसको अपना ऑप्शन मत बनाना। उन्होंने जो ऑप्शन लिया है वो उनके अकॉर्डिंग लिया है, तभी उनका सिलेक्शन हुआ है। आपको जो ऑप्शन लेना है वो आपके पर्सनली आपके अकॉर्डिंग होना चाहिए। तो वो कैसे होगा मैं अभी बताऊंगा आपको। ये गलती बिल्कुल मत करना, राइट, कि किसी टॉपर ने ऑप्शन लिया तो मैं भी ले लेता हूं या ले लेती हूं। दूसरा, दूसरी गलती, आपके कोई फ्रेंड है, उन्होंने कोई ऑप्शन लिया तो आप सोचो कि यार मेरे फ्रेंड ने भी ऑप्शन लिया, मैं भी ले लेता हूं या ले लेती हूं, हम लोग ग्रुप स्टडी करेंगे और सिलेक्शन हो जाएगा। नहीं होगा, गलती मत करना ये वाली। तीसरी गलती जो कि डर के मारे स्टूडेंट कर देते हैं, कैसी गलती होती है, कई बार ऐसी अफवाहें फैलती है कि यार इस ऑप्शन में ज्यादा मार्क्स मिल रहे हैं, या फिर कुछ ऐसे लोग होते हैं जो बोलते रहते हैं कि यार इस ऑप्शन में ज्यादा मार्क्स मिलते हैं तो ये ऑप्शन लेना सही होता है क्योंकि इसमें अच्छे मार्क्स मिल जाते हैं। बकवास है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता, क्योंकि civil services का एग्जाम है, ऐसा वैसा एग्जाम नहीं है। यहां पर जो आपकी कॉपीज चेक होती हैं, जो आपके ऑप्शन की जो कॉपीज चेक होती हैं, वो पीएचडी होल्डर्स आपकी कॉपी चेक कर रहे होते हैं। वो एक ही इंसान जो है वो सभी की कॉपीज चेक नहीं करते, अलग अलग होते हैं और अलग अलग, जैसे कि आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट इसलिए दिया है क्योंकि आपको उस सब्जेक्ट पर मास्टरी डिमांड कर रहा है civil services, कि आपको मास्टरी होनी चाहिए। इसके लेवल के बारे में भी मैं आपको बता दूं कि ऑप्शनल जो होता है वो क्यों गेम चेंजर होता है और क्यों ऑप्शनल से ही लोगों का सिलेक्शन होता है। और कई बार आपने देखा भी होगा कि लोग बाग अपने दो या तीन अटेम्प्ट के बाद ऑप्शनल को चेंज करने की सोचते हैं। क्यों सोचते हैं वो? क्योंकि दो तीन अटेम्प्ट के बाद उनको पता लगता है कि यार ये वाला ऑप्शन अपन से हो नहीं पाएगा, अपन इस ऑप्शन पे स्कोर नहीं कर पाएंगे, तो क्या क्या करें कि दूसरा ऑप्शन कैसे चूज करें, फिर वो उलझ जाते हैं, फिर वो गलती कर देते हैं, सुन लेते हैं कि यार इस ऑप्शन पे ज्यादा मार्क्स मिल रहा है, वो वाला ऑप्शन पकड़ लेते हैं। जो मेन जो चीज है वो लोग नहीं करते, जो मैं अभी आपको बताने जा रहा हूं, ठीक है। तो देखो तीसरी गलती आपको क्या नहीं करनी है कि आप जो है वो अगर कोई भी कुछ भी बोले कि इस ऑप्शन पे मार्क्स मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं, आपको, आपको उनकी कुछ नहीं सुननी है, आपको अपने अकॉर्डिंग ऑप्शन को सेट करना है, क्योंकि ऑप्शन ही एक ऐसी चीज है जो कि आपका सिलेक्शन करवाएगी, राइट। याद रखना बहुत वेटेज होता है ऑप्शन का, और किस लेवल की आपको तैयारी करनी होती है तो उसका भी मैं आपको आइडिया देता हूं। नॉर्मली जीएस पेपर 1 2 3 4 जो हमें देखने को मिलता है civil services के अंदर, उसमें आपको नॉर्मली जैसे कि एनसीईआरटी पढ़ना जरूरी होता है, बेसिक बुक, और हर एक सब्जेक्ट की आपको एक एडवांस बुक पढ़ना जरूरी होता है। जैसे कि अगर पॉलिटी का मैं आपको एग्जांपल दूं तो पॉलिटी में आपको एनसीईआरटी पढ़नी है 6 से लेकर 12th class तक की, उसके बाद आपको एडवांस बुक में लक्ष्मीकांत आपको पढ़नी है। आपका पॉलिटी का पूरा हो गया, उससे बाहर का और कुछ पॉलिटी में आपसे नहीं पूछा जाएगा, इतनी बुक्स आपने कवर कर ली अच्छे से तो आपका हो गया पॉलिटी। बट ऑप्शनल के केस में क्या होता है, ऑप्शनल के केस में यहां पर जो लेवल होता है तैयारी का वो 6 से लेकर 12th class तक का लेवल नहीं होता है। आप 12th के बाद बैचलर्स करते हो और बैचलर्स के बाद आप क्या करते हो, मास्टर्स करते हो। तो यहां पर जो तैयारी का लेवल होता है वो बैचलर्स और मास्टर के बीच का होता है। इसका मतलब क्या हुआ, आपको अपनी तैयारी बहुत अच्छे से करनी है। और ये तैयारी बहुत अच्छे से कब होगी, अब मैं आपको बताता हूं कि आपको क्या करना चाहिए। आपको सबसे पहले तो अपना इंटरेस्ट ढूंढना चाहिए कि आपको किस टॉपिक में, किस सब्जेक्ट में आपका इंटरेस्ट है, क्योंकि जब आपका इंटरेस्ट होगा तभी आप उसकी तैयारी अच्छे से कर पाओगे, प्रॉपर तरीके से कर पाओगे, क्योंकि इस ऑप्शन की तैयारी में थोड़ा सा डीपली तैयारी करनी होती है। तो वो तभी पॉसिबल हो पाएगा जब आपका उस सब्जेक्ट पे इंटरेस्ट है। जैसे कि कुछ लोगों का हिस्ट्री में इंटरेस्ट नहीं होता बट वो फिर भी हिस्ट्री ले लेते हैं, गलती कर जाते हैं। कुछ लोगों का इंटरनेशनल रिलेशनशिप में इंटरेस्ट नहीं होता, वो पीएसआईआर ले लेते हैं, political science and international relations, right. तो उनको दिक्कत आने लगती है, उनको समझ में नहीं आता फिर बाद में कि यार किस प्रकार से करें, क्योंकि पीएसआईआर में आइडियोलॉजीज वगैरह भी होती है, उनका इंटरेस्ट नहीं है हिस्ट्री में और पीएसआईआर भी ले लिया उनने और उन्होंने देखा नहीं कि पेपर 1 के अंदर आइडियोलॉजीज की बात हो रही है और आइडियोलॉजीज में उनका इंटरेस्ट नहीं है, तो फिर दिक्कत आ जाएगी ना। एक इंपॉर्टेंट पार्ट, एक इंपॉर्टेंट पोर्शन जो है वो छूट जाएगा, और उस इंपॉर्टेंट पोर्शन को अगर अच्छे से प्रिपेयर नहीं करेंगे तो मार्क्स नहीं मिलेंगे, और मार्क्स नहीं मिलेंगे तो सिलेक्शन नहीं होगा। आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले अपने इंटरेस्ट को ढूंढना है, क्योंकि आपका किसी ना किसी एक या दो सब्जेक्ट में तो इंटरेस्ट हो गई। आपको ये कुछ लोगों को ज्योग्राफी अच्छा लगता है, कुछ को इकोनॉमिक्स अच्छा लगता है, कुछ को हिस्ट्री अच्छी लगती है, कुछ को मैथ्स अच्छा लगता है, तो आपका इंटरेस्ट होगा ना किसी ना किसी सब्जेक्ट में तो होगा ही। अगर नहीं भी होगा, आप बोलोगे सर मेरा तो किसी में भी नहीं है, तो एक बात मैं आपको बता दूं, जो रिमेनिंग सब्जेक्ट है उनमें से कोई एक तो सब्जेक्ट होगा कि जो, जो कि आपको थोड़ा सा दूसरों के कंपैरिजन में थोड़ा सा अच्छा लग रहा होगा, पढ़ने में आपको अच्छा लगता होगा, रिलैक्स लगता होगा, तो वो ही करो। आप उस सब्जेक्ट को उठाओ और उस सब्जेक्ट को उठाने के बाद, अब देखो सिर्फ इंटरेस्ट होना काम की बात नहीं है, आपने जैसे कि दो सब्जेक्ट उठा लिया, आपने हिस्ट्री उठा लिया और आपने जैसे इंटरनेशनल रिलेशंस उठा लिया, ठीक है। अब उसके बाद आपको क्या करना है, आपको देखो एक तो हो गया इंटरेस्ट, पॉइंट नोट डाउन कर लो कि आपको अपने इंटरेस्ट को पहले आइडेंटिफाई करना है, आपके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग कौन से कौन से सब्जेक्ट्स हैं उनको आपको लिख लेना है एक जगह पर। उसके बाद आपको जाना है civil services की ऑफिशियल वेबसाइट पर, राइट। आप वेबसाइट पर जाइए, वेबसाइट पर जाकर आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स डाउनलोड करने हैं, ऑप्शनल सब्जेक्ट के, मेंस के, राइट। क्वेश्चन पेपर आपको डाउनलोड करने हैं प्रीवियस ईयर के, पांच साल के क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कीजिए। डाउनलोड करने के बाद प्रिंट आउट करा लीजिए आप, या फिर बाहर भी मिल जाते हैं तो बाहर से ले लीजिए। उसके बाद आप क्या कीजिए, अपनी टेबल पर बैठिए और उस क्वेश्चन पेपर को पढ़िए और सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। अब आप बोलोगे सर कैसी बात करो, अभी तो पढ़ाई चालू नहीं करी, सॉल्व कैसे कर दें? गाइस जब आप क्वेश्चन पेपर पढ़ोगे ना और जब आप थोड़ा थोड़ा बहुत भी लिखने की कोशिश करोगे और कुछ कुछ क्वेश्चंस अगर आपके बनने लगेंगे, जैसे कि एक क्वेश्चन पेपर में आपने उठाया, अगर तीस परसेंट क्वेश्चंस भी अगर आप इजीली बना पा रहे हो या थोड़ा आइडिया लगा पा रहे हो कि हाँ यार इसका आंसर ये हो सकता है, या अरे हाँ यार ये तो ईजी है, ये तो मैं कर लूंगा या कर लूंगी, अगर ये वाली फीलिंग जब उस पेपर को देखकर आ, आ रही है ना, आपको एक अंदर से कॉन्फिडेंस हो रहा है कि हाँ यार ये तो आसानी से हो जाएगा, इसका मतलब ये समझ लो कि आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट चूज हो गया है, यानी कि आपने चूज कर लिया ऑप्शनल सब्जेक्ट को। उसके बाद फिर ऑप्शनल सब्जेक्ट के लिए मैंने हमेशा बोला है कि आपको खुद से ऑप्शनल सब्जेक्ट की तैयारी नहीं करी, खुद से कर रहे हो तो वेल एंड गुड, कोई बात नहीं, मैं मना नहीं करता, बिल्कुल आप सेल्फ स्टडी कर सकते हो। काफी सारे लोग हैं जिन्होंने सेल्फ स्टडी के थ्रू एग्जाम को क्रैक किया है। बट मैं आपको एक आसान रास्ता दिखाता हूं कि आप ऑप्शनल सब्जेक्ट के लिए जो भी बेस्ट कोचिंग है, क्योंकि जनरल स्टडीज के लिए मैं नहीं बोलता कि आप कहीं पर कोचिंग वगैरह ज्वाइन करके पैसा लगाओ, बट जो भी बेस्ट कोचिंग है आप उस कोचिंग को ज्वाइन करो और, और बेस्ट कोचिंग यानी कि उनका नाम हो, उन्होंने रिजल्ट्स वगैरह दिए हो, आप उनको ज्वाइन कर लो और ज्वाइन करने के बाद मन लगाकर अपना ऑप्शन फिनिश कर लो, राइट। ये स्ट्रेटजी बनाओ, क्योंकि मेरा काम था आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट चूज करवाने का इस पर्टिकुलर पॉडकास्ट के जरिए, और ये अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो आपका ऑप्शनल चूज हो जाएगा। उसके बाद फिर आपको कोचिंग में जाकर करना है या खुद से करना है, वो फिर आपका पर्सनल चॉइस है, इस पर मैं कुछ अभी नहीं बोलने वाला। बट बाकी एक मेरी एडवाइस यही होती है कि ऑप्शनल के लिए एक एक्सपर्ट की एडवाइस लेना आपको जरूरी होता है, एक एक्सपर्ट के अंदर तैयारी करनी आपको जरूरी होती है, राइट। क्योंकि उनको उस सब्जेक्ट का बहुत अच्छा नॉलेज होता है, ज्ञान होता है, उनको ट्रिक्स वगैरह पता होती है वेरियस चीजों की, तो वो आपको आसानी से पूरी चीज बताकर आप, आपकी हेल्प कर सकते हैं एग्जाम को क्रैक करने में, राइट। तो इंटरैक्ट करो जितने भी, कभी भी ऐसा मत करो कि यार जो भी टीचर्स वगैरह जो है वो एक ही टीचर काफी सारे सब्जेक्ट्स को जो पढ़ा रहे हैं तो उनके साथ इंटरेक्शन इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता। जो भी टीचर किसी एक सब्जेक्ट में एक्सपर्ट है उसको आप पकड़ो, क्योंकि वो ही आपकी हेल्प करेगा उस सब्जेक्ट में, सब्जेक्ट को आपका अच्छा करने में, राइट। तो हमेशा से ये वाली बात मैं अपने स्टूडेंट्स को बताता ही हूँ रेगुलरली, जो मुझे फॉलो करते हैं, डेली Current Affairs जो मैं प्रोवाइड कराता हूँ उसको देखते हैं। तो, तो ये चीज मुझे आप लोग को बतानी थी। मैं एक बार फिर से रिवाइज करवा लेता हूँ कि आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट को चूज करने के लिए क्या करना है। अपना इंटरेस्ट ढूंढो, सेकेंड पॉइंट, आपको इंटरेस्ट ढूंढने के बाद प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर उठाने हैं पिछले पांच साल के और सॉल्व करना है। अगर आपने 20 से 30% भी क्वेश्चन को देखकर, यानी कि पूरे क्वेश्चंस को देखकर 20 से 30% भी क्वेश्चंस आपको ऐसे लग रहे हैं, अंदर से कॉन्फिडेंस आ रहा है कि हाँ यार ये तो हो जाएगा, ये तो मैं कर लूंगा या कर लूंगी, तो आपने बिना पढ़े अगर आपका कॉन्फिडेंस 20 से 30% क्वेश्चन को सॉल्व करने का आ गया है, तो जब आप पढ़ लोगे तो डेफिनेटली पूरे क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर जाओगे। और civil services की तैयारी कठिन नहीं है, बट स्मार्ट अप्रोच के थ्रू, स्मार्ट स्ट्रेटजी के थ्रू इसको क्रैक करना बहुत आसान है, राइट। और आपको ये पॉडकास्ट कैसा लगा है आप जरूर अपने विचार, अपने फीडबैक जो है वो जरूर दीजिएगा। और इसी प्रकार के अगर किसी और टॉपिक पर आप चाह रहे हो कि मैं, यानी कि कोई और इशू आप फेस कर रहे हो तो उस पर आप चाह रहे हो कि मैं एक अलग पॉडकास्ट जो है वो बनाकर आपको प्रोवाइड कराऊं डिटेल में, जैसे कि civil services एग्जाम को क्रैक करने की स्ट्रैटेजी हो गई और वेरियस चीजें, तो आप जरूर मुझे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताइएगा और शेयर गाइस जरूर कीजिएगा इस पॉडकास्ट को। खबरी के लिए एक्सक्लूसिवली ये पॉडकास्ट मैंने तैयार किया हुआ है। तो चलो अब अपन मिलेंगे अगले ऑडियो लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.